Hare Krishna. तो आज का हमारा चर्चा का विषय है कि सच्चा प्रेम क्या होता है, यानी कि what is True Love. इसको समझने के लिए एक छोटी सी स्टोरी। एक राजा था, उसकी एक बेटी थी। बेटी को उसने एक हीरे का बहुत कीमती हार दिया। वो लेके उसको छत पे गई, छत पे से कौवे ने उठाया, कौवा उसको उठा के ले गया, उड़ते उड़ते उसके मुंह से गिर गया। गिरा कहाँ? एक तालाब के किनारे पेड़ के ऊपर। वो पेड़ पे टंगा हुआ है और उसकी रिफ्लेक्शन पड़ रही कहाँ पे? पानी के अंदर। तो किसी को पता नहीं, राजा को। राजा परेशान, बेटी परेशान, तो राजा परेशान, एक ही इकलौती बेटी राजकुमारी। तो उसने ऐलान कर दिया कि जो भी इसको ढूंढ के लाएगा कोई भी युवक, मैं उससे अपनी बेटी की शादी कर दूंगा। तो सब लोग दौड़े, उधर भागे ढूंढने के लिए, पूरे राज्य में ढूंढना शुरू कर दिया। लेकिन एक युवक था जिसने उसको तालाब में देखा और उसने झट से छलांग मारी और उसको पकड़ने की कोशिश की, लेकिन तालाब में तो परछाई थी और उसके हाथ में नहीं आई, वो हिलने लग गई, तो वो परेशान। तो आप समझिए हार कहाँ था? वो पेड़ पे टंगा हुआ था। ट्रू जो था, वो जो सच्चा था, वो जो रियल था, वो पेड़ पे था, परछाई इस पानी में पड़ रही थी। तो इसी प्रकार दो जगत हैं, एक है भौतिक जगत, एक है आध्यात्मिक जगत। भौतिक जगत यानी कि यहाँ पर जब हम रह रहे हैं ये भौतिक जगत है, और जो आध्यात्मिक है जिसको स्पिरिचुअल वर्ल्ड कहते हैं, वो जो है वो गोलोक धाम में है। वहाँ पे भगवान कृष्ण, राधा कृष्ण वास करते हैं। तो उसकी रेप्लिका ये भौतिक जगत है। तो इसका मतलब क्या हुआ? जो भौतिक जगत है वो रेप्लिका है, वो परछाई है। तो जिस प्रकार से उसने परछाई को पकड़ने की कोशिश की और परछाई वो पकड़ नहीं पाया हार की, इसी प्रकार से इस भौतिक जगत में भी जो भी हम कुछ पकड़ने की कोशिश करते हैं, चाहे वो धन है, चाहे वो स्त्री है, चाहे वो घर है, चाहे वो कार है, ये सब का सब परछाई है। तो प्रेम भी यहाँ का जो True Love है वो तो भौतिक जगत में है ही नहीं। तो True Love कहाँ है? True Love है आध्यात्मिक जगत में, जहाँ के हम वासी हैं, जहाँ के रहने वाले हैं, जहाँ से हम भगवान से जिद करके बिछड़ कर आए हैं, उनसे दूर। तो इसमें हमें True Love मिलने वाला नहीं है। आप देखिए, जैसे कि अगर समझो कि एक एग्जाम्पल और लीजिए, आम है, आम में रस है? हाँ है, लेकिन अगर उसकी परछाई है उसमें रस होगा? नहीं होगा। तो रस नहीं है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे ड्राइनेस है, जो रस है प्रेम का वो नहीं है, नहीं है, नहीं है। अगर हम इसको ढूंढने की कोशिश करेंगे तो वी आर बिग फूल्स। तो हमें उसको यहाँ नहीं ढूंढना है। तो आप इससे समझिए, भगवत गीता में भगवान कृष्ण क्या कहते हैं कि भगवान कहते हैं कामेश क्रोधेश रजोगुण समुद्भवा महाश्नो महापापमा विधि एनम इहि वैरिनम। यानी कि अर्जुन, अर्जुन को क्या कहते हैं कि देखिए ये जो है काम, काम से क्रोध उत्पन्न होता है और क्रोध उत्पन्न होने से हम बिविल्डर्ड हो जाते हैं तो और हम, हमारा दिमाग काम नहीं करेगा, बिविल्डर्ड होंगे तो हम कुछ भी अच्छे से कर नहीं पाएंगे। तो आप समझिए, तो जो ये इस भौतिक जगत में है वो 101% काम है, उसको प्रेम नहीं कह सकते। ये तो रॉन्ग शब्द इस्तेमाल कर दिए हैं, क्योंकि रॉन्ग, अ, शब्दों का इस्तेमाल कर करके, जैसे कि फॉर एग्जांपल रॉन्ग एग्जांपल की मैं बताता हूँ, हमारे हीरोज, किसी से पूछो हीरोज कौन है, किसी से भी पूछिए तो हीरो कौन है, वो कहेंगे फिल्मों के हीरोओं के नाम लेंगे, फिल्मों के हीरोइनों के नाम लेंगे। क्या वो हीरो हीरोइनें हैं हमारे? बच्चों से पूछोगे छोटे छोटे, वो कार्टून में जो हीरो बताए गए हैं उनको, वो उनके नाम लेंगे अलग अलग तरह के। लेकिन जो रियल हीरोज थे, अच्छा जो, जो नेता लोग हैं या जो लोग देश प्रेमी हैं कह लीजिए, उनसे पूछो हीरो, हीरो कौन है, तो वो अपने देश के लिए जिन्होंने कुर्बानी की उनको हीरो कहेंगे। लेकिन हमारे हीरो कौन है? हमारे जो स्पिरिचुअल वर्ल्ड में हमारे बच्चों के हीरो होने चाहिए प्रहलाद महाराज, ध्रुव महाराज, हनुमान जी। एक एक कमी है कि हमारे शास्त्रों में राम जी, कृष्ण भगवान, ये सारे जितने देवी देवता हैं, इनको हीरो, ये है हीरो। तो आप समझिए इस बात को, काम और प्रेम, इससे फर्क कितना ज़्यादा है। आप फॉर एग्जांपल लीजिए, अब जैसे, जैसे कि इस, अ, धरती पर सबसे ज़्यादा प्रेम और प्रेम के ऊपर गाने भी बनाए जाते हैं, स्त्री और पुरुष के प्रेम के बारे में डिस्कस किया जाता है। तो उसी को लेके प्रेम, मैं तेरे बिन मर जाऊंगा या तेरे बिना रह नहीं पाऊंगा। अरे बेवकूफ़ हो, ये तो देखो पहले तो गाने गाते हैं, फिर उसके बाद उन्होंने, अ, आजकल तो live in live in out क्या क्या हो गया, अब कल्चर का ये सत्यानाश हो गया। देखिए इतना कि रह नहीं सकते, ये कर देंगे वो कर देंगे, शादी होते ही 15 दिन में हनीमून भी नहीं मना के आते, डाइवोर्स हो जाता है। आप सोचिए अगर ये सच्चा प्रेम होता तो इस प्रकार से इतनी जल्दी डाइवोर्स रेट होता? क्या डाइवोर्स रेट है आप देखिए आज की डेट में डाइवोर्स रेट तो, मैं एक पंडित जी के पास गया बच्चों के लिए शादी के लिए कुंडली वगैरह मिलवाने, तो उन्होंने बताया कि 99% जो शादियां हो रही हैं वो ठीक से चल नहीं पा रही हैं, और उसमें से पता नहीं कितने परसेंट, आधी से ज़्यादा तो बिल्कुल ही डाइवोर्स में बदल जाती हैं। लव मैरिज की बात बताता हूँ, जो लव मैरिज की हम बात कर रहे थे, मेरे बेटे के दोस्त की गर्लफ्रेंड थी, उसने 10 साल तक वो फ्रेंडशिप रही उनकी, स्कूल से पढ़ते आए, कॉलेज भी कर लिया, शादी हुई उनकी, इकट्ठे रहने लगे। इकट्ठे रहने के छः महीने के अंदर उन्होंने आपस में झगड़ा करके वो लड़की घर से चली गई। तो आप सोचिए, अगर ये सच्चा प्रेम होता तो सच्चा प्रेम होता तो इस प्रकार से होता। तो सच्चे प्रेम के लिए क्या करना है, हमें सच्चा प्रेम बनाना है भगवान के प्रति, उनके साथ बैठना है, उनके बारे में पढ़ना है, उनसे दोस्ती करनी है। And I I tell you, believe me, Krishna, Radha Krishna, they reciprocate. आपको उसी टाइम आपको आंसर देते हैं। आपकी जो ट्रू फीलिंग होती है, आप उनके प्रति कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो उसी प्रकार से आपको रेसिप्रोकेट भी करते हैं। वो कहते हैं योग क्षेमम वहाम्यहम, कि जो आपके पास है मैं उसकी रक्षा करता हूँ और जो आपको चाहिए सच्चाई की सच्चाई से वो मैं आपको देता हूँ। तो this is the definition, we should follow that. And फिर मिलते हैं। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.